The next issue is privatization under the umbrella of trends and issues in early childhood education. पूरी दुनिया के अंदर public sector early childhood को या एजुकेशन को अफोर्ड नहीं कर सकता। दुनिया में आबादी के रेशो से तालीमी इदारे मौजूद नहीं हैं, तो प्राइवेट सेक्टर की मदद लेना पड़ती है। लेकिन अगर प्राइवेट सेक्टर का कंट्रोल जो है वो पब्लिक सेक्टर के कंट्रोल से अलग हो या अनकंट्रोल्ड हो, तो ऐसी सूरत में बहुत से नकाइस और डिसएडवांटेजेस भी सामने आते हैं। आप देखिए कि पूरी दुनिया के अंदर मुख्तलिफ रेशो से 40%, 50% and up to 60% private इदारे जो हैं वो हेल्प आउट कर रहे हैं लिटरेसी रेट को बढ़ाने में और जो आपके नए नई जनरेशन्स हैं उनको एजुकेशन सेक्टर में अकोमोडेट करने के। लेकिन प्राइवेट सेक्टर अगर मार्केट बन जाए, अगर कारोबार बन जाए और वो अनकंट्रोल्ड हो और उसको वॉच नहीं किया जाए, मॉनिटर नहीं किया जाए, तो वो बहुत बड़ा मसला क्रिएट कर सकता है। जैसे अभी देखिए कि ये इनइक्वालिटी को जन्म दे रहे हैं। अपने ही मुल्क की मिसाल लें या इंटरनेशनल, हम सिर्फ पाकिस्तान के हवाले से बात नहीं कर रहे, इंटरनेशनल लेवल पे भी जो आपके प्राइवेट इदारे हैं उनमें बेहतरीन बिल्डिंग्स हैं और उनमें बेहतरीन फैसिलिटीज़ दी जाती हैं और वहाँ पे इसी तरह हाई स्ट्रक्चर फ़ीस भी है। तो जो लोग, अब पेरेंट्स के पास चॉइस है, जो लोग चाहते हैं कि उनके बच्चे प्राइवेट इदारे में जाएं तो उनकी कोशिश ये होती है कि वो हाई जो फीसें हैं वो अफोर्ड कर सकते हैं तो वो उन, उनको देते हैं। असल बात ये है कि जब आप कॉस्ट बढ़ाते हैं, क्वालिटी बढ़ाते हैं, तो आपकी अफोर्डेबिलिटी कम होती जाती है। तो फिर उन बच्चों का क्या कसूर जो उन हाई लेवल्स के स्कूल्स में नहीं जा सकते। अब ऐसा है कि इसकी वजह से कि कुछ अमीर लोगों के लिए, कुछ गरीब लोगों के लिए स्कूल हैं, तो आप नेचुरली अपनी कौम को डिवाइड कर रहे हैं तबकात के अंदर। तो आपने देखा होगा वो आपके एलीट स्कूल्स हैं, फिर कुछ मेडियोकर प्राइवेट स्कूल हैं और फिर गली मोहल्ले के प्राइवेट स्कूल हैं। बेशक वो इस चीज़ में हेल्प ज़रूर कर रहे हैं कि हमारे बच्चे अगर गवर्नमेंट स्कूल में नहीं जा पाते तो उनको प्राइवेट स्कूल में भेजा जाता है, वहाँ थोड़ा उनको बेहतर एटमॉस्फेयर मिलता है और वहाँ पे असातिज़ा की उनको इंडिविजुअल अटेंशन मिल जाती है, क्योंकि पब्लिक स्कूल्स में नंबर ऑफ़ किड्स भी तो ज़्यादा है, बच्चे भी तो वहाँ ज़्यादा हैं। एक एक कमरे के अंदर साठ, सत्तर, अस्सी तक बच्चे जा सकते हैं, तो ज़ाहिर है वहाँ उनको इनफरादी तवज्जो तो नहीं दी जा सकती। उस इनफरादी तवज्जो के लिए बच्चे जो हैं वो प्राइवेट स्कूलों में भेजे जाते हैं।
लेकिन the common good of the education of our youngest children has become an open market. लेकिन करें क्या? इस वजह से कि जैसे कॉस्ट बढ़ती गई तो आप ज़्यादा अफोर्ड करने के लिए, ज़्यादा बेहतर तालीम के लिए अपने बच्चों को किसी प्राइवेट सेक्टर में भेजेंगे तो होगा क्या कि लोग जो प्राइवेट सेक्टर को ओन करते हैं वो उसको बतौर कारोबार इस्तेमाल करते हैं और ये एक ओपन मार्केट बन जाती है। आपका बच्चा किस दर्जे का है, आपके पेरेंट्स कौन सी कीमत जो है वो अफोर्ड कर सकते हैं, तो आप उसको स्कूल में भेजेंगे। ऐसा क्या है, बहुत से बच्चों के जो राइट्स हैं वो वायोलेट होंगे। और फिर जो सबसे बड़ा डलमा है वो एक क्लियर इनइक्वालिटी और सेग्रीगेशन है। किसकी? पुअर और एलीट की। स्क्रीन पे आपको कुछ तस्वीरें नज़र आ रही हैं। एक तरफ बहुत बड़ी इमारतें हैं जिनमें हर तरह की सहूलियात दी गई, और कहीं हमारे ही मुल्क में ऐसी जगह हैं जहाँ स्कूलों की इमारत ही नहीं, जहाँ पे सख्त हालात हैं, सख्त मौसमी हालात में बर्फ़ के अंदर बैठे हैं बच्चे, या वो बग़ैर स्कूल के, बग़ैर चार दीवारी के बैठे हैं और वो ये तालीम हासिल कर रहे हैं। दूसरी तरफ वेल डेकोरेटेड रूम्स हैं और हर तरह की फैसिलिटी बच्चों को के लिए मौजूद है। तो क्या इससे इनकी सोच में, इनकी ज़हनी नशो नुमा में फ़र्क नहीं आएगा? यकीनन आएगा, क्योंकि बच्चे अपने हालात से, एनवायरनमेंट से सीखते हैं। तो इसलिए अगर कभी ये नारा बुलंद हो सिंगल नेशनल करिकुलम का, तो उसकी बजाय एक यूनिवर्सल करिकुलम को ज़्यादा प्रेफर किया जाना चाहिए, क्योंकि यूनिवर्सल करिकुलम का मतलब ये है कि जो आप फैसिलिटी किसी एक को दें, एक बच्चे को दें, वही फैसिलिटीज़ आप तमाम बच्चों को दें जो आपके मुल्क के हैं। पूरी दुनिया में भी ऐसा ही है। वहाँ पे तबक़ात हैं, कुछ सेकेंड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, कुछ थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, कुछ डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, वो अपने स्टूडेंट्स को बेहतरीन फैसिलिटीज़ दे सकते हैं, लेकिन दूसरी दुनिया के लोग वो बेहतरीन फैसिलिटीज़ नहीं दे सकते। और नतीजा इसका क्या है कि बच्चों के हकूक़ या बच्चों की सलाहियतें उस तरह से पूरी हो ही नहीं सकती जिस तरह से हम चाहते हैं। देखिए, पूरी दुनिया के अंदर किसी बच्चे का सीखने का जो आ, हक है वो सबके लिए एक है। वहाँ पे कोई डुअलिटी भी नहीं होनी चाहिए, कोई डिस्क्रिमिनेशन भी नहीं होनी चाहिए। लेकिन दर हकीकत हम अपने एटमॉस्फेयर में अपने लोगों को ख़ुद ही डिफरेंट तबक़ात के अंदर तकसीम करते चले जा रहे हैं।